दोस्तों रात को मैंने आपको जो बात कही थी कलेक्शन ठीक वैसा ही दोस्तों कल का आया है। ऑफिशियली भी रिपोर्ट्स दोस्तों आ चुके हैं कि Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya ने अपने नौ दिनों में कल शनिवार तक कितना कमाया है। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका हाँ Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya के इसके भाई दूसरे संडे के फाइनल प्रेडिक्शन के एपिसोड में। बेसिकली दोस्तों हम लोग यहाँ पे आज की आपको प्रेडिक्शन लगा के तो बताएंगे ही बताएंगे। बाकी दोस्तों मेकर्स ने कल तक का ऑफिशियली क्या बताया, हमारा प्रेडिक्शन अप्रॉक्सीमेटली पाँच करोड़ नेट था और मुझे लग रहा था कि अट्ठानवे करोड़ का गाइस पोस्टर आएगा। तो क्या पोस्टर आया है वैसे आप लोगों ने गाइस देख लिया होगा, लेकिन फिर भी बताना तो बनता है। तो भाई लाइक और सब्सक्राइब करो ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों यहाँ पे मैं बात करूँ कि आज संडे का क्या ही हिसाब किताब है, संडे का क्या सीन सिनारियो, ये मे बी मेरे ख्याल से दसवां दिन है इसका। उससे पहले दोस्तों हम लोग देख लेते हैं कि कल नौवें दिन में इसका क्या रहा, शनिवार के दिन दोस्तों आखिर क्या हाथ हुई, हाथ लगी कमाई। तो गाइज आप लोग कह सकते हो कि मेरा प्रेडिक्शन पाँच करोड़ था और एग्जैक्टली इस मूवी ने दोस्तों पाँच करोड़ ठोक के निकाले। हालांकि सुबह लग रहा था कि शायद चार करोड़ पचहत्तर लाख रुपए ही ये कमाएगी, लेकिन दोस्तों रात की, कल रात की ऑक्यूपेंसी ऐसी खींची ऐसी खींची इकतीस परसेंट से भी ऊपर की रही, जिसने गाइस इस मूवी को और कलेक्शन करने में कह सकते हैं कि मजबूर किया। तो गाइस कल का पाँच crore as a net collection, ये रिपोर्ट्स बॉक्स ऑफिस इंडिया के हैं। मेकर्स के क्या नंबर है बताऊंगा, रुक जाओ। टोटल कमाई बावन पॉइंट दो ज़ीरो करोड़ हो गई है दोस्तों। इस मूवी ने नौ दिनों में बावन करोड़ बीस लाख रुपए कर लिया है। हालांकि मेकर्स के अनुसार ये जो कमाई है ये सत्तावन पॉइंट पाँच ज़ीरो करोड़ है, लगभग सत्तावन करोड़ दोस्तों आप लोग कह सकते हो। इसका ग्रॉस बनता है अप्रॉक्सीमेटली दोस्तों बासठ पॉइंट सिक्स टू करोड़। अगर गाइज यहाँ पे हम लोग ओवरसीज के नंबर आपको नौ दिनों के बताएं तो गाइज ये नंबर लगभग भी लगभग तीस करोड़ जा चुका है ओवरसीज के नंबर नौ दिनों के। अभी देखो भाई यहाँ पे रिवाइज्ड होके कई टेरिटरीज के डाटा आएंगे, तो गाइज आप लोग ये मत समझना कि कल एक करोड़ आया परसों फिर दो करोड़ कैसे आया। तो गाइज ये नंबर थोड़े ऊपर नीचे हो सकते हैं क्योंकि बाद में दोस्तों रिवील होंगे। आप लोग कह सकते हो कि as a box office India बानवे करोड़ रुपए इस मूवी ने जमा कर लिए, बानवे करोड़, लेकिन ये बॉक्स ऑफिस इंडिया के रिपोर्ट्स हैं। बाकी गाइज अगर हम लोग अपने रिपोर्ट्स आपको मतलब अपने मतलब मेकर्स के रिपोर्ट्स की बात करें तो ये पोस्टर देख लो भाई, बात ही ख़त्म हो गई। यहाँ पे वर्ल्ड वाइड ग्रॉस नौ दिनों का अट्ठानवे पॉइंट ज़ीरो सिक्स करोड़। मैंने गाइज क्या कहा था कि यार अट्ठानवे करोड़ तो कुछ बन जाएगा इसका, इतना ही पोस्टर आएगा। वैसे सत्तानवे पॉइंट सेवन फाइव करोड़ की बात कर रहा था, लेकिन गाइज ऑलमोस्ट अट्ठानवे करोड़ रुपए इस मूवी ने दोस्तों कर लिया है, जो कि ज़बरदस्त बेहतरीन लाजवाब नंबर है। यानी कि कई लोग कह रहे थे कि यार शनिवार को ही सौ करोड़ हो जाएगा, मैंने कहा नहीं भाई थोड़ा सा टाइम लगेगा, और गाइज यहाँ पे टाइम लगा और इस मूवी ने गाइज कह सकते हैं कि आज संडे के दिन सौ करोड़ किया किया नहीं है, अभी उसके बारे में बताएंगे कि कितना आ जाएगा, लेकिन गाइज कह सकते हैं कि अट्ठानवे करोड़ दोस्तों इस मूवी की कमाई हो गई है। अभी हम लोग दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि आखिर यहाँ आज का क्या सीन, क्या सिनारियो, इसकी आज की क्या होने वाली है कमाई मेरे भाइयों। तो गाइस देखो आज की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी कल से अच्छी है तेरह परसेंट की, जो आफ्टरनून लगभग दो सौ पच्चीस परसेंट होता है। तो भाई कहने की बात यह है कि जो संडे है वो मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग तक ही सही रहता है, लेकिन रात के दोस्तों बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ता है मूवी को। रात को उसके शोज़ की ऑक्यूपेंसी गिर जाती है, तो जिसके वजह से गाइज आज ये जो मूवी है ये ग्रोथ तो लेगी, लेकिन ऐसा कोई बहुत लंबा चौड़ा नहीं। जैसे कि मुंबई में इसके पास 515 शो है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि भाई संडे जो फ्राइडे था उससे ज़्यादा शो शनिवार के थे, शनिवार से ज़्यादा शो संडे के हैं। अभी आज से कम शोज़ कल के होके गिर जाएंगे। ऑक्यूपेंसी दोस्तों यहाँ पे लगभग 33% की है। दिल्ली की बात करते हैं तो गाइस 29% की ऑक्यूपेंसी, 770 शोज़। घटते हैं शोज़ फिर बढ़ जाते हैं। पुणे की बात करते हैं तो एक सौ अट्ठावन शोज़, ऑक्यूपेंसी 45% की। गाइस दूसरे संडे को भी ऐसा हाल। बेंगलुरु एक सौ इकहत्तर शोज़, ऑक्यूपेंसी बत्तीस परसेंट की। हैदराबाद एक सौ बत्तीस शोज़, ऑक्यूपेंसी सत्ताईस परसेंट की। कोलकाता एक सौ बयासी शोज़, ऑक्यूपेंसी दोस्तों ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पैंतीस परसेंट की। कोलकाता ने दोस्तों कह सकते हैं कि बहुत अच्छा दोस्तों इसको अपनाया है। अहमदाबाद तीन सौ बयासी शोज़। दोस्तों देखो अब यहाँ पे क्या अहमदाबाद में कोई क्या गुजराती मूवी रिलीज़ हुई है तो मुझे बताओ, क्योंकि कल तक शायद मेरे ख्याल से माफ़ करना थर्सडे तक अच्छे शोज़ थे, लेकिन फ्राइडे को गाइस ऐसी कोई बहुत बड़ी मूवी रिलीज़ नहीं हुई है, फिर भी शो ज़्यादा गिर गए हैं। चेन्नई की बात कर रहे हैं तो 23 शोज़ हैं। सूरत में 180 शोज़, ऑक्यूपेंसी लगभग 19 परसेंट की। जयपुर 118 शोज़, ऑक्यूपेंसी लगभग 20 परसेंट की। चंडीगढ़ तिहत्तर शोज़, ऑक्यूपेंसी लगभग 27 परसेंट की। तो इस तरीके का हिसाब किताब है। आप लोग बोलोगे कि यार क्या कमा रही है ये आज के दिन। अगर तो गाइज़ मैं आपको बताऊं कि आज क्या आ रहे हैं नंबर, तो गाइज़ देखो ऑक्यूपेंसी तो इस और इशारा कर रहा है कि यहाँ पे 20-30 परसेंट का ही गाइज़ जंप लगेगा, ज़्यादा नहीं। जहाँ कल पाँच करोड़ दोस्तों इसने किया, तो मुझे लग रहा है कि आज साढ़े छः करोड़ दोस्तों कुछ लग रहा है। जो भाई साढ़े छः करोड़। हमारे पास 57.50 करोड़ मेकर्स के अनुसार रिपोर्ट्स है नेट कलेक्शन। इसमें अगर हम लोग दोस्तों छः करोड़ पचास लाख रुपए को ऐड करते हैं तो चौंसठ करोड़। दोस्तों शुरुआत के 10 दिनों में ये मूवी चौंसठ करोड़ रुपए जमा कर रही है, 64 करोड़। अपने बॉक्स ऑफिस में चौंसठ करोड़ रुपए कमाना किसी नॉन एक्शन मूवी का, किसी रोम कॉम मूवी का एक अच्छी बात है। हालांकि यहाँ पे जो गाइज क्रिटिक्स हैं उनको ये मूवी भाई नहीं, और उन्होंने गाइज कह सकते हैं कि इसके रिपोर्ट्स भी देना बंद कर दिए। जो अपने तरन आदर्श चचा हैं वो तो गाइज डे वाइज की रिपोर्ट दे ही नहीं रहे। मतलब गाइज यहाँ पे उनके हम लोग रिपोर्ट्स देख के काफ़ी खुश होते थे, लेकिन गाइज इस बात का अफसोस हुआ कि उनको जो मूवी पसंद नहीं आई उनका कलेक्शन भी वो नहीं दे रहे। अभी ऐसा क्यों? क्या प्रोडक्शन हाउस उनके पास रिपोर्ट्स नहीं दे रहे या मामला कुछ अलग है? आपका क्या कहना है इसमें हमें ज़रूर बताना। लेकिन गाइज आप लोग बोलोगे साढ़े छः करोड़ तो आ रहा है आज, मान लिया साढ़े छः करोड़ आ रहा है, इसका ग्रॉस कितना होगा? तो भाई साहब सिंपल साढ़े सात करोड़। ओवरसीज फिर देखो भाई कल का ओवरसीज के गाइज ऐसे कोई ऑफिशियली रिपोर्ट्स हमारे पास नहीं आए हैं, लेकिन मेकर्स ने जो 98 करोड़ की रिपोर्ट्स दी हैं उसके अनुसार तो गाइज ऐसा ही लग रहा है कि मूवी ने दो करोड़ तो गाइज कुछ किया ही किया है। क्योंकि गाइज मैं आपको अगर बताऊं तो हमारे पास आठ दिनों के भी मेकर्स के पोस्टर थे। गाइज अगर हम लोग आठ दिनों के मेकर्स के पोस्टर की बात करते हैं, मेकर्स ने अप्रॉक्सीमेटली आप लोग कह सकते हो कि 89.61 करोड़ की दोस्तों कमाई की थी। 89.61 करोड़, 89.61।
करोड़। इसमें दोस्तों हम लोग क्या जोड़ें जो 98 करोड़ बन जाए, तो आप लोग कह सकते हो कि यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 8.40 करोड़। जी गाइस, यहाँ पे 8 करोड़ 40 लाख रुपए कल का इसका वर्ल्ड वाइड रहा है। 8 करोड़ 40 लाख रुपए आखिर कैसे आया? 5 करोड़ का ग्रॉस 6 करोड़, और गाइस इस मूवी ने 2 करोड़ तो ओवरसीज से कमाया। सिंपल है। इसका मतलब कल गाइस शनिवार को 2 करोड़ आया, ज़्यादा नहीं आया। हालांकि हम लोग सोच रहे ढाई तीन करोड़, नहीं गाइस मुझे लग रहा है कि आ, आज भी दोस्तों ये मूवी 2 करोड़ तो कर सकती है, यानी कि 7.5 करोड़ इसका आ, इंडिया ग्रॉस और 2 करोड़ दोस्तों ओवरसीज, नाइन्टी, नाइन्टी फाइव बोल रहा हूँ, 9.5 करोड़। और इसमें दोस्तों अगर हम लोग 98 करोड़ को ऐड करते हैं तो 107 करोड़ 50 लाख रुपए। ये जो मूवी है अपने बॉक्स ऑफिस के पिटारे से दोस्तों 100 करोड़ कमा चुकी है, लेकिन ग्रॉस वर्ल्ड वाइड देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि 10 दिनों में जो चौंसठ पैंसठ करोड़ नेट बन रहा है, क्या गाइज ये मूवी 80-85 करोड़ बन सकता है? क्योंकि वैसे तो गाइज हर जगह इसके रिपोर्ट्स 50-55 करोड़ के बजट बताए जा रहे हैं, इसके बजट 50-55 करोड़ के हैं। लेकिन गाइज यहाँ पे बॉक्स ऑफिस मूवी रिव्यूज़ जिसके जो गाइज नंबर्स को मैं मानता हूँ और कहीं ना कहीं दोस्तों उनकी जो वर्डिक है वो काफ़ी जेन्युइन है, वो किसी पे रहम नहीं करते भाई साहब। जो बजट है वो सीधा मुंह पे 85 करोड़ बजट दोस्तों बताया जा रहा है, यानी कि अभी भी ये मूवी अपने बजट से 20 करोड़ पीछे है ऐसा उस वेबसाइट के रिपोर्ट्स के अनुसार। हालांकि हर जगह 55 करोड़ की बजट है, इसका मतलब ये मूवी दोस्तों हिट हो चुकी है। लेकिन अगर उसको भी पार कर दे तो गाइज कह सकते हैं कि कोई कहने का मौका नहीं मिलेगा। क्या कुछ है कहना बताओ, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।